एक आदमी जिसे शिकार करना बहुत जादे पसंद था फर वो जानवरों का नहीं बलकि बंपायर का शिकार किया करता था एक दिन वो एक ऐसे बंपायर का शिकार कर लेता है जिसकी वज़ा से वो और उसका पूरा परिवार मुसिबत में आ जाते हैं जाने कि बंपायर के सभी लोग उसके पीछे हाथ दो कर पड़ जाते हैं अब देखना यह है कि वो उन बंपायर से खुद को और अपने पूरे परिवार को कैसे बचाता है तो चलो सुनते हैं आज की कहानी को इस कहानी की शुरुआत होती है एक आदमी से जिसका नाम है बर्ड जी बोसकी बर्ड जी ब बर्ड ने अपनी गंप से उस बंपायर फे फाइर कर दी इसके बाद हमें बताया जाता है कि बंपायर असल में होते कैसे हैं दरसल एक कैसे पर जाती होती है जिन पे गोले का कोई असर नहीं होता है और इनके पूरे पैर साभी तरह मुड़ सकते हैं अगर ये बंपायर कुछ समय तक फाइट करने के बाद उस बंपायर के गरदन को धर्ट से अलग कर देता है वो बंपायर वहाँ पर ही मर चुगी थी इसी दोरान बाहर से एक बंपायर अंदर को आता है पर बढ़ ने पहले ही वहाँ पर ट्रैप लगा रखा था जिसकी बज़ा से वो बंपायर भी वहाँ पर मर जाता है उन दोनों के मरने के बाद बढ़ उन दोनों के दात निकालना शुरू कर देता है दरसल इस शहर में बंपायर के दात काफी महगे में बिखते थे बढ़ ने इस काम को अपनी रोजी रोटी का जरिया बना रखा था तूसरी और हमें और्डरी नाम तो वह अपनी मौत का खुद जमेवार होगा आज भी कुछ ऐसा ही हुआ था एक बंपायर ने उसके खिलाफ जाने की कोशी की दी तो एडरी ने उस बंपायर को जिन्दा ही कंकुरीट के निचो दिवा कर मार दिया इस तरह बर्ड वहाँ से निकल के अपने घर आ जाता है घर पे नहाद होने के बाद अब वो अपनी बेटी को मिलने के लिए निकल चुका था जिसका नाम था पेज पेज से मिलने के बाद वो अपनी पतनी के पा जाता है पतनी से मिलने के बाद हमें उसके हालत के बारे में पता चलता है दरसल बर्ड की हालत काफी ज़्यादा खर चाहिए जितनी मर्जी भी हंटिंग क्यों न कर ले पर वो अपने घर का गुजारा सई से नहीं चला पा रहा है आज उसकी हालत इतनी ज्यादा खराब है कि वो अपनी बेटी की फीस भी नहीं भर पारा है जैकली ने उसे कहा कि वो अपना घर बेच रही है घर बेचने के पर इतने दात बेचने के बाद भी उसे कुछ अच्छे पैसे नहीं मिल रहे थे तो बर्ड ने हार कर अपना सब कुछ वाँ पर भी बेच दिया इसके बाद वह बहार आ उसने उसके पास जाकर अपने घर की हालत बताई और कहा कि मुझे फिर से जूनियन में शामिल कर लिया जाए इसके बाद हमें बताया जाता है कि बर्ड भी पहले इस जूनियन में काम किया करता था पर जब वो बंपायर को मारा करता था और उनके दात निकला करता था उसी दो उन्दर आजाते हैं अंदर आने के बाद बाद करो यहती है गोऄम में अलब हता है और बीक ज़से ठोड़ा सा समझाता है जिसके बाद बाद बॉस मान जाता है उसके बाद बॉस उसे एक आदमी से मिलवाता है और on कहता है गोते अध्यिकिन सैथ को रूल के बारे में सब कुछ मालूम था बॉस ने सैथ को कहा कि तुम उसके साथ जाओ जब भी वो कोई ना कोई गलती करे तो मुझे फ़र्म करना है मैं उसी समय ही बर्ड को इस जुनियन से फिर से बाहर निकाल दूँगा इस बात से हमें पता चलता है कि बाहर साखिरकार कमीने क्यों होते है अब सैथ उस उस आफिस से निकल के बर्ड के पास आ जाता है बर्ड उसको सभी तरह की जानकारी देना शुरू करता है वो कहता है कि बंपाइर को तो हमें मारना ही है और उसको सिखाता है कि हम खुद को बंपाइर से कैसे बचा सकते है अब दोनों मिलकर बंपाइर को मारने के लिए निकल पड़ते है दोनों अब एक पुराने से शेट के पास आ चुके थे सैथ एक तरह का डरपो का आदमी था तो वो वहां पर ही बैठ गया बर्ड उन बंपाइर को मारने के लिए अंदर जाता है अंदर जाके देखता है तो वो कुछ बंपाइर थे तो बर्ड ने अपने गोली निकाली और उन सभी को मारना शुरू कर दिया सभी को मारने के बाद उनके दांत में निकाल लेता है दूसरी और अर्डरी ट्रॉय के पास आ चुकी थी उसे मालूम हो चुका था कि उसकी बेटी के दांत यहाँ पर ही भीके हैं वो उसके चाकू से बार करती है और पूछती है कि उसकी बेटी को किसने खतम किया रोय अपनी जान की भीक मांगता है और उसे सब कुछ बता देता है सब कुछ मालूम होने के बाद वो ट्राय को मार के वहां से निकल जाती है पूरा दिन खतम होने के बाद बड़ अपने घर को आ जाता है जब वो घर पे आता है तो देखता है कि उसके बिल्डिंग में एक और नई लड़की रहने को आई है वो उस लड़की के साथ कुछ बातचित करता है अब अगला दिन शुरू हो चुका था तो बड़ फिर से सैथ के पहा जाता है इसी दोरान उसे मालम हो जाता है कि बॉस ने सैथ को इसके साथ इसलिए भेजा था तांकि वो उसकी गलतियों को नोड़ कर सके बड़ हारकर उसे अपनी सारी बाते बता देता है और कहता है कि प्लेस उसकी गलतियों को बॉस तक ना पहुंचाए क्योंकि उसको अपनी बेटी की फीस भरनी है वो अपनी बेटी के फीस भर पाए और इसके बाद चाहे उसे जुनियन से भी बाहर निकाल दिया जाए उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आज ये दोनों बंपायर को पकड़ने के लिए आटरी की बनाय हुए घर के पास आजाते हैं ये घर आटरी ने ही बनाय थे जानी की यहां पे जतने भी रहने बाले हूंगे के नहीं आज मिलकर हंटिंग की जाए तो बढब भी उन दोनों की बात मान लेता है और कहता है कि जतना भी मुनफभ होगा हम आधाधा बाट लेंगे इसके बाद वो चारों घर की अंदर आ जाते हैं सैथ सबसे पीछे था क्योंकि अभी वो डर रहा था ये तीनों काफी दलेरी के साथ उन बंपायर का मुकाबला करते हैं काफी समय तक गोली बार चलने के बाद वो सबी बंपायर को खतम कर चुके थे सैथ का ये दूसरा दिन था इस दूसरे दिन में भी वो बंपायर से काफी यादे डर रहा था उन सबी बंपायर को मारने के बाद अब उनके नाथ निकालके वहां से निकल पड़ते हैं इसके बाद हमें bird को अपनी बेटी के साथ दिखाया जाता है आज किसी बच्ची का जनम दिन था तो वो अपनी बेटी को जनम दिन पकर लेके जाता है इसी दोरान उसे मालूम होता है कि कोई vampire उसकी बेटी और उसके पूरे परिवार को खतम करना चाहता था पर उसे अब तक ये नहीं मालूम हो पाया था कि वो कोई और नहीं ओर्डरी ही है खबर मिलते ही बर्ड अपनी बेटी को लेकर वहां से निकल पड़ता है अब वो कार में जा रहा था पर ओर्डरी के सभी साथ ही अपनी गाड़ियों से बर्ड का पीछा करते हैं कुछ समय तक पीछा करने के बाद भी बर्ड वहां से निकलने में काम जाब हो जाता है अब वो वहां से निकल जुका था बाकी बंपाइर वहां पर ही किसी तरह खतम हो गई थे वहां से निकलके बर्ड अब अपने घर पे आ गया जब वो घर पे पहुँचा तो देखा कि और्डरी उसके घर पे आ चुकी थी उसने उसकी पत्नी को पकड़ के रखा था अंदर आता ही अब उसने बेटी को भी पकड़ लिया और कहा कि वो अपने घुटनों पे बैठ जाए इसके बाद और्डरी ने अपनी बात बतानी शुरू extensive उसने कहा कि जैसे तुमने ये मेरी बेटी को मारदेया है आज वैसा ही तुमारे साथ होगा मैं तुमारे बेटी को ले जाऊंगी पर मैं इसे मारूँगे नहीं एक बंपायर बनाऊंगी बंपायर बनाने के बाद ये लड़की अपनी ही मां का खून पियेगी इसके बाद मेरा बदला पूरा हो जाएगा ओर्टरी ऐसा ही करती है वो बर्ड को विहोश करके उन दोनों को अपने साथ ले जाती है बर्ड की जब आँख खुलती है तो वो देखता है कि वो सैथ के घर पे है वो ये देख के हरान हो जाता है कि सैथ भी एक बंपायर में बदल चुका था उसके अंदर एक ताकत आ चुकी थी बर्ड जब देखता है कि सैथ एक बंपायर में बदल चुका है तब वो उसे मारने की खोशी करता है पर अभी सैथ पूरी तरह बंपैर में नहीं बदला था उसमें अभी भी कुछ अच्छाईयां बाकी थी उसने कहा कि घवराय नहीं वो उसका पूरा साथ देगा बर्ड हार के आखिर कर उसकी बात मान लेता है अब वो दोनों निकल के बर्ड के घर पे आ जाते हैं बर्ड अपने घर पे आता है तो वो देखता है कि जो नहीं पडोसी लड़की आई थी वो भी एक बंपैर में बदल चुकी है बर्ड भी उससे डरता है और उस पे हमला कर देता है वो लड़की कहती है कि डरो मत मुझे सब कुछ मालूम है और मैं तुम्हारी मदद करूँगी उसे ये भी मालूम था कि बर्ड की बेटी को कहां पे रखा गया है आखिरकार बर्ड उसकी भी बात मानता है अब ये तीनों मिलकर फैसला करते हैं कि ये सबी बंपायर को खतम करेंगे और उसकी बेटी और उसकी पत्नी को बचाएंगे तब ही बंपायर को खतम करने के लिए वो वहां से निकल पड़ते हैं इसके बाद वो एडरी के अड़े पे आ चुके थे अंदर घुसते ही ये सभी बंपायर को मारना शुरू कर देते हैं कुछ समय तक मारने के बाद ये बुरी तरफ फस चुके थे तब ही इसी दोरान बिग जॉन भी वहाँ पर आ जाता है वो अपनी मशीन गन के साथ पहुचा था उसने अपनी मशीन गन चला दी और सभी बंपायर को खतम करना शुरू कर दिया इन बंपायर को खतम करने के बाद ही आगे बढ़ने लगते हैं सैथ और हंटर एक तरफ जाते हैं बिग जॉन और बर्ड एक तरफ जाते हैं जाते जाते ये दोनों काफी एक डरावनी सी टनल में आ जाते हैं, यहाँ पे काफी जादे अंधेरा था, अंधेरा तो था ही, इसे दोरान काफी जादे बंपायर भी वहाँ पे आ जाते हैं, बिग जॉन बर्ड को वहाँ से निकाल देता है, और कहता है कि तुम जाकर अपनी बेटी और अपनी पत्नी को बचाओ, मैं इन सभी को देखता हूँ, वो इन सभी को खतम करने के बाद खुद को भी बलास्ट कर लेता है, जानी की बिग जोन यहाँ पे मर चुका था, बर्ड अपनी पत्नी और बेटी को बचाने के लिए और भी अंदर आ जाता है, दूसरी औ उखाड देते हैं जिसके बाद वहां पर ही धेर हो जाता है इस तरह बर्ड ने एड्री से फाइट करने शुरू कर दी थी काफी ज्यादा कुशिश करने के बाद भी बर्ड आड्री को मार नहीं पा रहा था एड्री काफी ज्यादे ताक्तवर थी क्यूंकि वह सबसे ओल्ड वंपायर थी उसकी ताकत के सामने कोई नहीं टिक पा सकता था काफी देर तक हमला करने के बाद बर्ड को एक तरीका सुचता है आज वो फिर िας से एक बार सिलवर का सहारा लेता है अपनी गंसे एड्री यह फूर करता है जब कि उसने आज फिर से अपने ट्रैप का इस्तिमाल किया था इस ट्रैप के गार उसने आज एड़री को भी खतम कर दिया एड़री को खतम करने के बाद उसके दात निकाल लेता है अब ये सबी सेफली तरीके से बाहर आ चुके थे सैथ और हंटर दोनों भी अच्छे थे बॉस होता है कि बर्ड ने कितनी सारी लटीयां की पर सेट इस बार जूत बोलता है और कहता है कि किसी तरह की आज जूट बोल रहा ृ y कि यहां पर इखतम